तो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Uttarakhand 360 में। और आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं उत्तराखंड के दिसंबर माह के करंट अफेयर्स के ऊपर। तो 12 से 14 प्रश्न है यहाँ पे, एकदम महत्वपूर्ण प्रश्न है। और ये पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट पाँच से छः दिन में आएगा, वहाँ पे भी आपको ऐसे ही लगभग बारह से चौदह प्रश्न मिलेंगे। तो टोटल एक महीने में मान के चलिए उत्तराखंड के हम केवल तीस प्रश्नों पर ही फोकस करेंगे। बाकी इस पीडीएफ को आप हमारे जो ऐप है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और ऐप का नाम हमारा Uttarakhand 360 ही है। अब पहले प्रश्न पे आ जाते हैं यहाँ पे कि वर्ष 2023 में जी ट्वेंटी के दो आयोजन उत्तराखंड में कहाँ होंगे। देखिए जी ट्वेंटी का जो आयोजन होना है वर्ष 2023 में कहाँ होना है, भारत में होना है। और भारत में अलग-अलग छप्पन जगहों पर क्या होना है, इसका आयोजन होना है। उन छप्पन में से दो आयोजन कहाँ होंगे, उत्तराखंड में होंगे और उत्तराखंड के ऋषिकेश में ये आयोजन होने। तो ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण हो जाता है हमारा। अब देखिए ऋषिकेश में अगर आयोजन होते हैं तो इससे क्या होगा, राज्य की जो सांस्कृतिक और सामाजिक पहचान है वो विदेशों तक जाएगी। तो एक बेनिफिट इसका हमें ये मिलेगा यहाँ पे। तो एक दिसंबर से भारत क्या बन चुका है, जी ट्वेंटी का यहाँ पे अध्यक्ष बन चुका है एक दिसंबर 2022 से। और अगले वर्ष तक अब भारत क्या है, इस जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है। अभी नवंबर 2022 में, नवंबर 2022 में जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ था, जो जी ट्वेंटी का आयोजन हुआ था, वो कहाँ हुआ था, इंडोनेशिया के बाली में हुआ था। ये ध्यान रखेंगे, इंडोनेशिया के बाली में हुआ था। सभी लिखवा दूंगा अभी, ठीक है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा जी ट्वेंटी के बारे में क्या है। देखिए इस प्रकार से लोगो है यहाँ पे इस बार जी ट्वेंटी का। और विषय की बात करें तो देखिए विषय है वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future. अब हम आ जाते हैं जी ट्वेंटी के बारे में। तो ऋषिकेश में आयोजन होने, स्थापना की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी। जी ट्वेंटी है क्या, देखिए जी ट्वेंटी विकसित एवं उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का एक मंच है जिसमें टोटल क्या है, बीस देश शामिल है। बीस में से बल्कि आप ये मानिए उन्नीस देश हैं और एक क्या है, यूरोपीय संघ है। क्या है, यूरोपीय संघ है। इसका कोई स्थानीय एवं मुख्यालय नहीं। देखिए ये थोड़ा यहाँ पे प्रिंट लिखा, लिखने में गलती हो गई है। देखिए इसका कोई क्या है, मुख्यालय नहीं है। जो भी देश क्या है इसके सदस्य हैं वो बारी बारी से क्या होता है उन देशों में इनके सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं। तो यहाँ पे अच्छा प्रश्न बन सकता है। देखिए जी ट्वेंटी का मुख्यालय कहाँ है, अगर एग्जामिनर यहाँ से प्रश्न बनाता है तो काफ़ी लोग कन्फ्यूज हो सकते हैं। तो जी ट्वेंटी का कोई भी मुख्यालय नहीं है और इसके जो सदस्य हैं, जो देश इसके सदस्य हैं, बारी बारी से क्या होते हैं वहीं इनके सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं। पहले सम्मेलन की अगर हम बात करें तो वाशिंगटन डीसी में हुआ था, अमेरिका में, लिख लीजिएगा 2008 में, 2008 में हुआ था। 2022 में कहाँ हुआ है, बाली इंडोनेशिया में हुआ है नवंबर 2022 में ही। और 2023 में कहाँ है, भारत में प्रस्तावित है, जो कि अठारहवां सम्मेलन है। ध्यान रखेंगे भारत में अठारहवां सम्मेलन हो रहा है। सदस्य देशों की बात करें तो देखिए 20 देशों को याद करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है आपके लिए, लेकिन थोड़ा सा एक नज़र बना के चलिएगा। देखिए अर्जेंटीना हो गया, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, ठीक है। तो ये सारे आपको ध्यान रखने होंगे। इंडोनेशिया, इटली, जापान, कोरिया गणराज्य, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका और यूरोपीय संघ। ये सभी देश मिलकर दुनिया की जीडीपी का पिचासी परसेंट हिस्सा बनाते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर हम करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं तो उनसे रिलेटेड हमें बहुत सारी जानकारियाँ पढ़ के चलनी है।
पलायन के मुद्दे पर बनी गढ़वाली फिल्म जो चर्चाओं में रही, तो कौन सी चर्चाओं में रही? तो आप देख ही रहे होंगे न्यूज़पेपर में आजकल। तो मेरू गांव फिल्म जो है ये क्या रही, चर्चाओं पर रही है। थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। फिल्म की जो कथा वस्तु है पलायन के अलावा स्थायी राजधानी, परिसीमन और मातृभाषा के विमर्श पर आधारित है। देखिए ये है यहाँ पे। और लेखक और निर्देशक की बात करें तो अनुज जोशी हैं और निर्माता कौन है इसके, राकेश गौड़ है। थोड़ा सा देख लेते हैं मेरू गांव, ये तो पलायन के मुद्दे पर बनी है फिल्म, तो ये आपको ध्यान रखना है। पलायन के मुद्दे पर काफ़ी हिट हो रही है और काफ़ी लोगों को पसंद आ रही है। प्लास्टिक कचरे के निस्तारण के लिए उत्तराखंड के किस जिले को डिजिटल इंडिया अवार्ड प्रदान किया गया? तो ये हमारा है रुद्रप्रयाग जिला। इनको क्या किया गया, डिजिटल इंडिया अवार्ड प्रदान किया गया। केदारनाथ यात्रा के दौरान थोड़ा विस्तार में देखते हैं इसको। केदारनाथ यात्रा के दौरान प्लास्टिक कचरे के निस्तारण के लिए चलाए गए डिजिटल डिपॉजिट रिफंड सिस्टम के लिए रुद्रप्रयाग जिले को वर्ष 2022 के राष्ट्रीय स्तर पर डिजिटल इंडिया अवार्ड्स के तहत सिल्वर मेडल के लिए चुना गया है। और 7 जनवरी को दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित समारोह में जो राष्ट्रपति हैं वो क्या करेगी, जिले को पुरस्कार स्वरूप रजत रजत पदक प्रदान करेगी। रुद्रप्रयाग से संबंधित जो महत्वपूर्ण फैक्ट है, देखिए प्राचीन नाम क्या है, पुनाड़, और रुद्रप्रयाग का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ सत्तानवे में। हाल ही में किसने माउंट किलिमंजारो पर्वत पर चढ़ाई की है, वो भी साइकिल से? उषा नेगी, हर्षिता रानी, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो इनमें से कोई भी नहीं। देखिए यहाँ पे जो चढ़ाई करी है वो करी है प्रीति नेगी रुद्रप्रयाग ने। तो रुद्रप्रयाग की है प्रीति नेगी, और रुद्रप्रयाग की बेटी प्रीति नेगी ने साइकिल से अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट किलिमंजारो को क्या किया, फतेह किया। इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था ये पाकिस्तान की समर खान का था, जिन्होंने चार दिनों में किलिमंजारो की चोटी चोटी को फतेह किया था। प्रीति नेगी ने यह कारनामा मात्र तीन दिन में किया और पाकिस्तानी पर्वतारोही का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो इस एक प्रकार से देखिए वर्ल्ड रिकॉर्ड बन चुका है, तो ध्यान रखेंगे प्रीति नेगी, जिनका संबंध रुद्रप्रयाग जनपद से है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड सरकार ने किस गाय के आनुवांशिक संवर्धन की योजना बनाई है? तो ये है क्या, बद्री गाय। ये देसी गाय है उत्तराखंड की और इसके आनुवांशिक संवर्धन की योजना बनाई गई है। इंद्रमणि बडोनी जयंती महत्वपूर्ण है। देखिए इंद्रमणि बडोनी जयंती कब मनाई जाती है? 24 दिसंबर को मनाई जाती है। अगर हम इनके जन्म की बात करें तो 24 दिसंबर 1924-25, इस पर हम थोड़ा सा बात करेंगे अच्छे से भी। अखोड़ी गांव टिहरी में इनका जन्म हुआ था। निधन हुआ इनका 18 अगस्त 1999 को, और इनका जो जन्म दिवस है वो लोक संस्कृति दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए दोस्तों, अधिकतर पुस्तकों में आपको यहाँ पे 1924 मिल सकता है, कहीं कहीं आपको 1925 मिलेगा। लेकिन जितने भी न्यूज़पेपर के मैंने आर्टिकल देखे हैं, चाहे दैनिक जागरण के हो, अमर उजाला के हो, कुछ पुस्तकों में 1925 भी दिया गया है। परीक्षावाणी की बात करूँ तो मैंने 1924 वहाँ पे परीक्षावाणी में क्या 1924 दिया गया। तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, जहाँ तक मुझे लगता है कि 1925 सही होना चाहिए, क्योंकि देखिए न्यूज़पेपर में से आर्टिकल गलत नहीं आने चाहिए, मैं ये मानता हूँ बस। तो अगर आप दैनिक जागरण के कई आर्टिकल देखे मैंने तो वहाँ पे 1925 ही उन्होंने दिया है।
तो देख लेना थोड़ा आप इस पर एक नज़र। राष्ट्रीय स्तरीय वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ, ये तो आपको सबको पता ही होगा। देखिए टिहरी झील में क्या हुआ, राष्ट्रीय स्तरीय वाटर स्पोर्ट्स प्रतियोगिता का क्या हुआ था, आयोजन हुआ है। देखिए T H D C India limited, एक मिनट थोड़ा सा छोटा कर दूँ, T H D C India limited ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार के सहयोग से टिहरी झील में पहली बार टिहरी वाटर स्पोर्ट्स कप का आयोजन करने जा रहा है और ये आयोजन हो चुका है। प्रसिद्ध टिहरी झील में वो टिहरी स्पोर्ट्स कप के तहत एशियाई चैंपियनशिप एवं ओलंपिक क्वालिफाइंग 2022-23 का आगाज हुआ। चैंपियनशिप का जो शुभारंभ है मुख्यमंत्री धामी जी के द्वारा और केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह के द्वारा किया। नौकायन, यहाँ पे थोड़ा सा ही मिसप्रिंट हो गया है, नौकायन और कयाकिंग खेल की इस प्रतियोगिता में 17 राज्यों के 300 लोगों ने यहाँ पे भाग लिया है। देखिए नौकायन तो आपको पता ही है, कयाकिंग क्या है? देखिए कयाकिंग एक वाटर एक्टिविटी है जिसमें छोटी नाव जिसे कयाक कहते हैं उस पर बैठकर पानी में तैरा जाता है। तो इस प्रकार की प्रतियोगिताएं अभी हमारे टिहरी झील में हुई है दिसंबर के महीने में, बल्कि 28-30 दिसंबर में हुए हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पे वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जयंती तो 25 दिसंबर, ये भी महत्वपूर्ण रहेगा। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जयंती कब मनाई गई? भी 25 दिसंबर में हाल ही में मनाई गई। वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्म आपको ध्यान रखना है 25 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे को और मृत्यु देखिए 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्यासी को। तो देखिए अगर 2 अक्टूबर को गांधी जी जयंती है, उससे एक दिन पहले क्या हो गया, देखिए इनकी मृत्यु, ध्यान रखेंगे आप, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। इनको भारतीय इतिहास में पेशावर कांड के नायक के रूप में याद किया जाता है। सभी को पता है पेशावर कांड कब हुआ था, तो 23 अप्रैल 1930 को ये पेशावर कांड हुआ था। पेशावर का किस्सा खवानी बाजार में खान अब्दुल गफ्फार खां के लाल कुर्ती आंदोलनकारियों की एक सभा चल रही थी। देखिए ये प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, लाल कुर्ती आंदोलन का संबंध किससे है? खान गब-, खान अब्दुल गफ्फार खां से। तो खान अब्दुल का, का लाल कुर्ती आंदोलन चल रहा था, उसकी एक सभा चल रही थी और जो अंग्रेज कैप्टन रिकेट था उसने क्या किया, सभा पर गोली चलाने का आदेश दिया, लेकिन वीर चंद्र सिंह गढ़वाली ने इस आदेश को मानने से मना कर दिया था। तो किसने आदेश दिया था? कैप्टन रिकेट में। यहाँ पर एक स्टेटमेंट गांधी जी का बहुत अच्छा है, देखिए यदि मुझे एक और चंद्र सिंह गढ़वाली मिल गया होता तो देश कब का आज़ाद हो चुका होता। तो ये महात्मा गांधी जी का स्टेटमेंट और ये ग्रुप सी के एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। वास्तविक नाम की बात करें तो क्या है, चंद्र सिंह भंडारी है गढ़वाली जी का। अगला प्रश्न है 500 मीट्रिक टन की मोबाइल स्टोरेज, स्टोरेज यूनिट उत्तराखंड में किस स्थान पर लगाई गई? तो इसका उत्तर है हरिद्वार। देखिए थोड़ा सा यहाँ पे आप ये मत सोचना कि हरिद्वार गलत लिखा गया, थोड़ा यह है कि मोबाइल से ही टाइप किए गए हैं तो थोड़ा दिक्कत हो जा रही है। जब इसकी पीडीएफ बना रहा हूँ तो कई अक्षर क्या हो जा रहे हैं, ऐसे अलग हो जा रहे हैं, तो आप ऐसा मत सोचना कि थोड़ा यहाँ पे गलतियाँ आप अपने हिसाब से इसको सही कर लेना। तो देखिए 500 मीट्रिक टन की मोबाइल स्टोरेज यूनिट उत्तराखंड में हरिद्वार नामक स्थान पर हरिद्वार जिले में लगाई गई है। उत्तराखंड 500 मीट्रिक टन क्षमता वाली मोबाइल स्टोरेज यूनिट, यूनिट स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका है। तो ये महत्वपूर्ण इसलिए रहेगा क्योंकि देखिए देश का पहला राज्य बन गया जिसने 500 मीट्रिक टन क्षमता वाली मोबाइल स्टोरेज यूनिट स्थापित की है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के तकनीकी सहयोग से ये स्थापित की गई और हरिद्वार के ज्वालापुर गोदाम में अनाज के भंडारण के लिए 500 मीट्रिक टन क्षमता वाली मोबाइल स्टोरेज यूनिट को सफलतापूर्वक यहाँ पे स्थापित करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य बन गया। अगर हम बात करें उत्तराखंड की खाद्य मंत्री की तो यहाँ पे रेखा आर्य आपको ध्यान रखना है।
साधु सिंह बिष्ट का हाल ही में निधन हो गया, इनका संबंध किससे था? तो इनका संबंध था स्वतंत्रता सेनानी से, और ये आज़ाद हिंद फौज की सेना में क्या थे? सिपाही थे, इसलिए थोड़ा सा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आज़ाद हिंद फौज की सेना में क्या थे? ये सिपाही थे। नए सूचना आयुक्त किन्हें बनाया गया? तो ये काफ़ी घिसा पिटा प्रश्न हो जाएगा क्योंकि सभी को पता होना चाहिए अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे। तो योगेश भट्ट जी को यहाँ पे क्या बनाया गया? नया सूचना आयुक्त बनाया गया। ये एक वरिष्ठ पत्रकार भी हैं और एक राज्य आंदोलनकारी भी हैं, और अगले तीन साल तक अभी क्या रहेंगे, इस पद पर बने रहेंगे। मैकेंजी ग्लोबल कंपनी के साथ उत्तराखंड सरकार ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए कार्य किया, कार्य नहीं किया, करार किया, ठीक है, सही कर लीजिएगा, करार किया है। यह कंपनी किस देश की है? तो ये कंपनी किस देश की है? अमेरिका की है। देखिए उत्तराखंड सरकार ने मैकेंजी ग्लोबल कंपनी को दो साल में उत्तराखंड की जीडीपी को दोगुने करने की जिम्मेदारी दी है और ये करार किया है कि दो साल में आप क्या करेंगे, उत्तराखंड की जीडीपी को दुगना करेंगे। कर्ज में डूबते उत्तराखंड में पहली बार कंपनी हायर की गई है। इसके लिए कंपनी अगले दो साल तक उत्तराखंड की जीडीपी को दो गुना करने के लिए क्या करेगी, सरकार को महत्वपूर्ण सुझाव देगी कि किस फील्ड में हमें क्या काम करना है। मैकेंजी ग्लोबल को अंतर्राष्ट्रीय अनुभव प्राप्त है और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कंपनी है और वियतनाम में कंपनी ने चुनिंदा उत्पादों जैसे चावल, कॉफ़ी, केला, मशरूम पर काम किया और उनकी गुणवत्ता को सुधारा, पैदावार बढ़ाई और अंतर्राष्ट्रीय बाजार उपलब्ध करवाया। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्या किया, इनको उपलब्ध करवाया केला, मशरूम जो भी है। इससे वहाँ की आर्थिकी में सुधार हुआ। मोरक्को की बात करें तो मोरक्को में टमाटर की फसल सीमित थी और कंपनी ने क्या किया, टमाटर के उत्पादन और उसकी प्रजाति में सुधार पर काम किया और वहाँ पे भी क्या हुआ, आर्थिक स्थिति उनकी सही हुई। तो ऐसा ही यहाँ पे उत्तराखंड में होने वाला, तो देखिए ध्यान रखेंगे, अमेरिकन कंपनी है। अगला प्रश्न है, वर्तमान उत्तराखंड राज्य के वर्तमान पुलिस महानिदेशक कौन है? तो बहुत ही सरल प्रश्न है, मैंने ऐसे ही डाल दिया क्योंकि इससे रिलेटेड जो फैक्ट है वो थोड़ा महत्वपूर्ण है। तो यहाँ में कौन है हमारे, अशोक कुमार जी हमारे क्या हैं, वर्तमान पुलिस महानिदेशक हैं। देखिए अगर हम पहले पहले पुलिस महानिदेशक की बात करें तो इनका नाम भी क्या था, अशोक था, लेकिन पूरा नाम अशोक कांत शरण है, जिनका निधन सितंबर 2022 में हुआ था। ये भी करंट अफेयर्स की दृष्टि से यहाँ पे महत्वपूर्ण हो सकता है। देखिए सितंबर 2022 उत्तराखंड का पहला बाल मित्र थाना अगर हम बात करें तो कहाँ खुला था, डालनवाला दून में 22 जनवरी 2021 को। लेकिन अगर हम कुमाऊं के पहले बाल मित्र थाने की बात करें तो ये हल्द्वानी में खुला था और ये अक्टूबर 2021 में खुला था। तो उत्तराखंड का तो क्या हो जाएगा, पहला बाल मित्र थाना दून में हो जाएगा, लेकिन केवल कुमाऊं का पूछें तो ये क्या हो जाएगा, हल्द्वानी हो जाएगा। राज्य के पहले साइबर थाने की बात करें तो देहरादून 2015, 2015 में देहरादून में खोला गया था। और राज्य के दूसरे साइबर थाने की बात करें तो ये रुद्रपुर में 2021 में खोला गया था। तो राज्य का दूसरा साइबर थाना रुद्रपुर, अगर हम कुमाऊं के पूछेंगे तो कुमाऊं का पहला साइबर थाना रुद्रपुर। प्रश्न यहाँ से इस प्रकार से बन सकते हैं। महिलाओं की सुरक्षा के लिए उत्तराखंड पुलिस ने 2021 में गौरा शक्ति मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया था। तो ये आज का करंट अफेयर्स इतना ही रहेगा और अगले वीडियो में ऐसे ही बारह प्रश्न लेके आऊँगा। और थोड़ा हमें क्या करना है, आने वाले जो एग्जाम है, देखिए केवल फॉरेस्ट गार्ड की बात नहीं करूंगा या केवल बंदी रक्षक की बात नहीं करूंगा, ukpsc के बाद जितने भी एग्जाम है वहाँ पे करंट अफेयर्स का रोल और कंप्यूटर का रोल ज़्यादा रहेगा। और केवल आप इन एग्जाम के अतिरिक्त देखिए समीक्षा अधिकारी का भी एग्जाम आया और एपीएस के एग्जाम के लिए भी आप तैयारी कीजिए, क्योंकि एपीएस अगर आप लोगों की स्टेनो है या शॉर्ट हैंड जो भी है, अगर अच्छे से तैयारी है तो अपनी प्रैक्टिस को मजबूत बनाइए। तो समीक्षा अधिकारी का हो गया और अच्छे अच्छे एग्जाम है जहाँ पे देखिए करंट अफेयर्स पूछा ही पूछा जाएगा। तो ukpcs के बाद जितने भी वो हैं पेपर है वहाँ पे करंट अफेयर्स का आना तय है, इसलिए अपनी तैयारी को अभी से अच्छी रखिए। और ऐसा नहीं है कि आपको केवल मतलब करंट अफेयर्स पढ़ते जाना है, उसके साथ साथ जो फैक्ट हैं वो भी आपको ज़रूर याद करने हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, देखिए हो सकता है जैसे यहाँ पे जी ट्वेंटी की मैंने बात करी तो हो सकता है कि जी ट्वेंटी से वो सीधे सीधे ये प्रश्न पूछ दे कि जी ट्वेंटी की स्थापना कब हुई थी। और ये ट्रेंडिंग में चला हुआ टॉपिक है क्योंकि जी ट्वेंटी का आयोजन कहाँ होना है, इंडिया में होना है। तो जी ट्वेंटी का क्या पूछ देगा, मुख्यालय पूछ सकता है, जी ट्वेंटी में कौन सा देश शामिल नहीं है। अच्छा एग्जाम इस प्रकार से बन सकता है। चलिए ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं। और वीडियो कैसी लगी सब सभी लोगों को कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।